हेलो दोस्तों, aaj ke 5 में आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं कौशल बहुगुणा। दोस्तों ये लोअर PCS 2021 का पेपर है। शुरू के पांच क्वेश्चन हम इससे पहले वाले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं और आज क्वेश्चन नंबर 106 से और 110 तक के क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। तो डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 106। ये कोडिंग डिकोडिंग से लिया गया क्वेश्चन है। If summer is coded as runner, how will you code winter? अगर समर को रनर से कोड किया गया है तो विंटर को किससे कोड करेंगे? तो साथियों कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन के लिए जहां पे अल्फाबेटिक क्वेश्चंस होते हैं उसके लिए आपको तरीका बता चुके हैं कि सबसे पहले ए टू जेड हम लिख लें। तो दोस्तों ए से जेड तक मैंने स्क्रीन में लिख लिया है और आप देखें कि इसके नीचे मैंने 1 से 26 तक नंबर भी लिख लिए हैं। मैं हमेशा डिस्कस करता हूं कि हम पहले लाइन में एम तक लिखें 13 नंबर और अगले 13 नंबर हम दूसरी लाइन में लिखें। ओके, अब देखें हम यहां पे कोड किया गया था समर को S U M M E R, summer को कोड किया गया था R U N N E R से। यहां पे हम एक चीज देख पा रहे हैं, लास्ट वाला जो लेटर है वो सेम लेटर से ही कोड किया गया, आर को आर से कोड किया और सेकंड लास्ट को भी सेम लेटर से ही कोड किया गया, ई को ई से ही कोड किया गया। नोट करने वाली बात है, पहला लेटर एस से आर हो गया तो एस से यहां पे जंप किया गया है एक लेफ्ट। ठीक है, हम ये ध्यान रखते रहेंगे कि हम सबसे पहले केस में लेफ्ट एक साइड को गए हैं, तो हमारा जो वर्ड है जिसे हमें कोड करना है वो है विंटर, W I N T E R. हमें पहला एक लेफ्ट शिफ्ट करना है तो डब्ल्यू को हम वी से डिनोट कर दें। इस तरह से जो दूसरा लेटर है वो यू का यू ही रहा, मतलब यहां भी आई से हम आई ही रखेंगे। थर्ड जो लेटर है वो एम से एन शिफ्ट हुआ और अगर एम से एन शिफ्ट हुआ तो मतलब एक राइट साइड को शिफ्ट किया गया है एम से एन। हम भी एन से एक राइट साइड शिफ्ट हो जाते हैं तो एन से राइट साइड हमें ओ मिलता है, तो V I O. Fourth letter की बात करें तो एम से ये एन हुआ है, यहां भी हम लोग एक राइट शिफ्ट हुए हैं तो टी से एक राइट शिफ्ट होंगे तो यू हमें मिल जाएगा, यू। फिफ्थ ई से ई ही रहा और लास्ट लेटर आर से आर ही रहा। तो दोस्तों हमें V I O U E R letter code होके अपना आंसर मिल रहा है। जैसा कि हम लोग अपने स्क्रीन पे ऑप्शन नंबर सेकंड भी देख पा रहे हैं, V I O U E R. तो हमें पता चल गया हमारा ऑप्शन नंबर बी पहले क्वेश्चन के लिए सही होने वाला है।
चलिए दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 107 की, और ये ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन लिया गया है। दोस्तों सेम क्वेश्चन PCS 2016 में भी डिस्कस किया जा चुका है CSAT paper में, और aaj ke 5 में ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो रहा है। यहां पे समझने वाली बात यह है कि इस तरह के क्वेश्चन के चांसेस बहुत होते हैं आने के, तो आप लगातार इन वीडियो से कुछ ना कुछ सीखते रहिए। If F is brother of A, F A का भाई है। हम लोगों ने जाना था अगर भाई या बहन होगा तो हम उसे एक ही लाइन में दिखाएंगे, माता पिता होगा तो हम ऊपर की लाइन में चले जाएंगे, और पुत्र या पुत्री होगा तो हम नीचे के लाइन में आ जाएंगे। फिर पुरुष को हमने प्लस साइन से दिखाया और महिला को हम माइनस साइन से दिखाएंगे। तो यहां पे बोला गया था F is a brother of A, F A का भाई है, भाई है तो एक लाइन में दिखाया और पुरुष है तो प्लस से दिखा दिया। दूसरी लाइन हम पढ़ पा रहे हैं C is the daughter of A, C जो है ए की पुत्री है, पुत्री है तो माइनस से दिखा दिया मैंने, और पुत्री को अगली वाली लाइन में दिखाया गया है। K is the sister of F, K जो है एफ की सिस्टर है, सिस्टर है इसलिए माइनस साइन आ गया, और एफ की सिस्टर है इसलिए एफ के साथ ही सेम लाइन में दिखाया गया है। आगे बताया गया and G is the brother of C, G जो है सी का भाई है, भाई है इसलिए प्लस साइन दिखा दिया, और सी का भाई है इसलिए सी के सामने वाली लाइन में इसे दिखाया गया है। हमारा फिगर पूरा बन चुका है। लास्ट में पूछा गया है then who is the uncle of G, G का अंकल कौन है। अब अंकल के लिए यहां पे बताया गया है, हिंदी में पढ़े तो चाचा, मामा या मौसा या फूफा, इनमें से कोई सा भी हो सकता है। तो देखो जी की बहन है सी और सी की माता या पिता है ए। माता या पिता इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यहां पे ना प्लस साइन है ना माइनस साइन है, इसलिए जेंडर क्लियर नहीं है। मान के चलते हैं ए पिता है सी का, तो ए जी का भी पिता हो गया और पिता का भाई एफ यानी कि जी का चाचा हो गया एफ। और अगर ए माता है तो एफ जो है जी का मामा हो गया। तो हमें अपना आंसर मिल चुका है, जी का मामा या चाचा हो गया एफ। तो सी ऑप्शन हमारा इसमें सही उत्तर होने वाला है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है 108, हमारे आज का तीसरा क्वेश्चन है और ये मिसिंग नंबर क्वेश्चन से लिया गया है। 5 का संबंध 36 से है, तो बताइए 6 का सेम संबंध किस नंबर से होगा। यहां पे हमें एक नया नंबर लेके आना है। तो देखो यहां पे मैं ऐसा कर सकता हूं, 5 गुणा 6 तीस हो जाता है, थर्टी हो जाता है, प्लस जिससे गुणा किया उसी को ऐड कर दो। पांच छह तीस और छह छत्तीस, हमारा पांच का रिलेशन छत्तीस से बनाया था। हमने क्या किया, पांच का अगला नंबर छह जोड़ भी दिया और मल्टीप्लाई भी कर दिया। इसी तरह से छह का अगला नंबर मल्टीप्लाई करेंगे और इसे ऐड भी कर देंगे तो आंसर क्या मिलने वाला है, seven six forty two plus seven forty nine. तो यहां पे फोर्टी नाइन हमारा उत्तर होने वाला है। इस तरह से हम कह सकते हैं हमारा ऑप्शन नंबर बी इसमें सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर 109 आप पढ़ सकते हैं। Choose a word from given group which is least likely the other word in the group. हमारे पास कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, हमें एक अर्थ से भिन्न, मतलब सभी में कुछ ना कुछ समानता होगी, लेकिन इनमें से एक वर्ड ऐसा है जो सभी से अलग होगा। तांबा, जिंक, पीतल, एल्यूमिनियम और लोहा। आप इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं, copper, zinc, brass, aluminium and iron. हमारा एक आता है साइंस के अंदर धातु और मिश्र धातु करके। तो दोस्तों इस चैप्टर में हमें बताया जाता है कि जिंक, तांबा और लोहा ये तीनों जो हैं वो होते हैं धातु, जबकि जबकि पीतल जो है वह मिश्र धातु है और वो दो या तीन अलग-अलग धातुओं से मिलकर बना हुआ होता है। दोस्तों जो पीतल है वह जिंक और तांबे से मिलकर बना हुआ होता है। तो हम यहां पे क्या समझ पा रहे हैं कि जिंक, तांबा और लोहा तीनों धातु हैं, जबकि पीतल एक मिश्र धातु है। तो साथियों हमारा सही उत्तर इसमें होने वाला है पीतल। दोस्तों aaj ke 5 के अंतिम क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 110 आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। हमारे पास दिया गया है a by three equal to b by four equal to c by seven और हमें ज्ञात करना है a plus b plus c upon c की वैल्यू। तो इस तरह के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए हम लोग इसको किसी कांस्टेंट के बराबर मान लेते हैं, k के बराबर मान लिया हमने। अब हम क्या समझ सकते हैं कि a by three equal to k के बराबर है, a by three equal to k के बराबर है, तो a equal to three k मैं लिख सकता हूं, थ्री मल्टीप्लाई में आ गया इधर। इसी तरह से b by four equal to k के बराबर है, तो फोर इधर आके b की वैल्यू को कर देगा फोर के।
Similarly c by k equal to seven है तो c की वैल्यू हो जाएगी सेवन के के बराबर। अब हमारे पास a, b और c तीनों की वैल्यूज अलग अलग मालूम हैं। हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है तो हम सभी जगह a, b और c की वैल्यू पुट कर लें। A की वैल्यू है थ्री के प्लस b की वैल्यू है फोर के प्लस c की वैल्यू है सेवन के अपॉन हमारे पास डिनोमिनेटर में c है तो हम यहाँ पे c की वैल्यू पुट कर दें। दोस्तों हम इन तीनों वैल्यूज को ऐड कर सकते हैं, सात और चार ग्यारह, ग्यारह और तीन चौदह, मतलब फोर्टीन के हमारा न्यूमरेटर हो गया और डिनोमिनेटर में सेवन के है। के से हम लोग के को कैंसिल कर सकते हैं और सेवन टू जा फोर्टीन हो गया तो टू इसका सही उत्तर होने वाला है। हम देख सकते हैं हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है वो दो हमें बता रहा है, तो इसका ऑप्शन बी यानी कि दो सही होने वाला है। तो दोस्तों यही थे हमारे aaj ke 5 क्वेश्चन। उम्मीद करता हूं आपने ये बखूबी सीख लिए होंगे, अच्छे से सीख लिए होंगे। दोस्तों इस तरह से हमारी CSAT की प्रिपरेशन जारी रहेगी। आप लगातार इन वीडियो से कुछ ना कुछ मेरे साथ सीख सकते हैं। aaj ke 5 के नेक्स्ट वीडियो में मैं जल्दी ही आपके साथ नेक्स्ट वीडियो शेयर करूंगा। फिलहाल इस वीडियो को मैं एंड करता हूं। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.